किसान भाइयों नमस्कार, मैं हूं दशरथ धाकड़। आप देख रहे हैं D Farming YouTube चैनल। इस वीडियो में हम सरसों की खेती के बारे में बात करेंगे। अधिकतर क्षेत्रों में सरसों की फसल में फलियां बनना शुरू हो चुकी है। इस समय फसल में काफ़ी देखरेख की ज़रूरत होती है। साथ ही कई क्षेत्रों में बारिश की संभावना भी बताई गई है। अगर फलियां बनते समय बारिश होती है तो इससे सरसों की फसल में भारी नुकसान होता है। इस वीडियो में मैं आपको सरसों में फलियां बनते समय तीन ऐसे काम बताऊंगा। अगर आपके क्षेत्र में बारिश भी हो जाती है तो आपकी फसल में कम से कम नुकसान होगा और बारिश के कारण आपकी फसल नीचे भी नहीं गिरेगी। इस वीडियो में आपको पूरी प्रैक्टिकल जानकारी दी जाएगी। आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए। यदि आप हमारे चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। पास में घंटी के निशान को भी ज़रूर दबाइए, जिससे हम आगे कोई भी नया वीडियो अपलोड करें तो तुरंत आपको जानकारी मिल जाए। किसान भाइयों, इस समय सरसों में जो फलियां बनना शुरू हो जाती है, इस समय पौधे पर ज़्यादा वजन हो जाता है, जिस कारण पौधा नीचे भी गिर सकता है। अगर हमारी सरसों नीचे गिर जाती है तो सरसों में भारी नुकसान होता है। अगर सरसों पकने के बाद यानी कि फलियों में दानों का भराव होने के बाद सरसों नीचे गिरती है तो सरसों में कम नुकसान होता है। वहीं कुछ किसानों की सरसों में अभी फलियां बनना शुरू हुई है। ऐसी स्थिति में सरसों अगर नीचे गिर जाती है तो इससे सरसों में दानों का भराव अच्छे से नहीं होता है और दानों का आकार भी छोटा रह जाता है, जिससे हमारी पैदावार कम निकलती है। किसान भाइयों, मौसम विभाग के अनुसार कई क्षेत्रों में आजकल बारिश होने की संभावना बताई गई है। अगर आपके क्षेत्र में भी बारिश की संभावना बन रही है तो आप भूल कर भी सरसों में सिंचाई ना करें। अगर बारिश हो जाती है और आप दोबारा सिंचाई पहले से ही कर देते हैं तो इससे सरसों नीचे गिरने की संभावना बन जाती है। साथ ही खेत में ज़्यादा नमी होने से धानों का भराव अच्छे से नहीं होता है। साथ ही खेत में जो क्यारियाँ होती है उनमें पानी निकासी का रास्ता आप पहले ही बना लें। आपको लगता है कि आपके क्षेत्र में बारिश हो सकती है तो क्यारियों में पानी निकासी का रास्ता आप पहले ही बना लीजिए, जिससे क्यारियों में पानी का भराव ना हो और हमारी सरसों को कम से कम नुकसान हो। इसके अलावा बहुत से किसान भाइयों की सरसों में तो दानों का भराव शुरू हो चुका है और बहुत से किसान भाइयों ने पछेती बुआई की थी, उनकी सरसों में अभी फलियां बनना शुरू हुई है। तो इस समय आप एन पी के जीरो जीरो पचास का प्रयोग कर सकते हैं, जिसमें पचास प्रतिशत पोटास पाया जाता है। साथ ही इसमें कुछ सल्फर की मात्रा भी होती है। पोटास दाना भराव में मदद करता है, फलियों में दानों का भराव जल्दी करवाता है। साथ ही सल्फर एक प्रकार से पौधे में तेल की मात्रा को बढ़ाता है और ठंड से भी सरसों को बचाता है। एक किलोग्राम प्रति एकड़ की दर से आप सरसों में एन पी के जीरो जीरो पचास का स्प्रे कर सकते हैं। किसान भाइयों, इस समय आपकी सरसों में स्प्रे करने में काफ़ी दिक्कत आती है।
अगर आपके खेत में आसानी से स्प्रे किया जा सकता है तो ही आप स्प्रे करें, वरना आप व्यर्थ में सरसों की फसल में स्प्रे ना करें, क्योंकि इस समय सरसों की ऊंचाई ज़्यादा हो जाती है। इस समय सरसों में स्प्रे करना काफ़ी मुश्किल होता है। तो आप अपनी फसल के अनुसार ही इन चीज़ों का प्रयोग करें। तो किसान भाइयों, ये तीन काम अगर आपके क्षेत्र में बारिश होने वाली है तो आप ये काम कर सकते हैं, जिससे सरसों की फसल में कम से कम नुकसान होगा और आपकी फसल एकदम से स्वस्थ रहेगी, नीचे गिरेगी भी नहीं। तो उम्मीद करता हूँ जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक और अधिक से अधिक शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद। जय किसान।